बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैसे हैं भैया आप लोग? RATNA NAHI HAY, SAMAJHNA HAY। Ninth chemistry chapter number three, structure of atom, ठीक है, और उसका हॉटेस्ट टॉपिक है ये पूरा चैप्टर ही वैसे तबाहकुन है, एटॉमिक स्ट्रक्चर, और इसका हॉटेस्ट टॉपिक जिसको मैं लगभग शायद दो साल बाद बना रहा हूँ अब, NEIL BOHR'S ATOMIC MODEL, और इसके साथ साथ डिफेक्ट्स जो हैं रदरफोर्ड के एटॉमिक मॉडल के अंदर जो डिफेक्ट्स थे वो भी। तो आज का हमारा टॉपिक है ये NEIL BOHR'S ATOMIC MODEL, NEIL BOHR'S ATOMIC MODEL। पहले आपको ये बता दूं कि आखिर मैंने दो साल क्यों लगा दिए इस टॉपिक को। पूरे चैप्टर नंबर वन के टॉपिक्स क्लियर कर दिए, चैप्टर टू के कर दिए, थ्री के कर दिए, प्रॉब्लम सॉल्व हो गई, फोर के कर दिए, फाइव सिक्स सेवन एट नाइन और आगे भी किसी हद तक। सिर्फ इस टॉपिक को क्यों छोड़ दिया? आखिर ये कोई ख़ास बात है इसके अंदर, ख़ास नहीं ख़ासुल ख़ास बात है। मैं असल में डर रहा था इस टॉपिक को छेड़ते हुए। मैं आपको ज़रा क्लियरली एक बात बता दूँ, क्योंकि मुझे समझ में नहीं आ रही थी ये बात कि नाइन्थ क्लास के स्टैंडर्ड को लेके मैं कैसे ये बात समझाऊं, इसमें जितनी चीज़ें हैं वो कैसे आपको समझाऊं। अधूरी नामुकम्मल बात करना मेरी आदत है नहीं, मैं तफसील से डिटेल के साथ बात करता हूँ। लेकिन मैं अपने बच्चों का कैलिबर देखता हूँ, ख़ास तौर पर हमारे सिंध के बच्चों का, तो वो तो बिल्कुल जो है ना वो ज़ीरो पे क्या, वो माइनस में गया हुआ है साइंस की समझ बूझ को लेके। तो ये एक ऐसा टॉपिक था, बल्कि पूरा चैप्टर ही स्ट्रक्चर ऑफ एटम के बहुत ज़्यादा। बहरहाल चलते हैं इसके ऊपर, मैं कोशिश करता हूँ, मैं पहले ही बता रहा हूँ कि मैं कोशिश करता हूँ आपको समझाने की कि ये NEIL BOHR'S का एटॉमिक मॉडल आपको बोल क्या रहा है। लेकिन उसको उससे पहले मैं आपको ये कहूँगा कि अपने जहन को तैयार कर लीजिए, क्योंकि अब जो मैं बातें बताने जा रहा हूँ वो मुश्किल भी हैं और नई भी हैं, और आपने इससे पहले शायद साइंस की दुनिया में अभी, अभी तक सुनी ही नहीं होंगी। तो पहले अपने जहन को तैयार कर लीजिए कि ये जो मैं बातें बता रहा हूँ ये बादशाह मलका की कहानी नहीं है, ये रियलिटीज़ हैं, ये हकीकत पर मबनी बातें हैं। तो पहले अपने आप अपने जहन को स्विच पर लेके आ जाइए। एक मिसाल के साथ बात शुरू करता हूँ। क्या माइक्रो ऑर्गेनिजम्स नहीं हैं? ये बात तब तक अच्छी थी जब तक माइक्रोस्कोप ईजाद नहीं हुई थी।
माइक्रोस्कोप की ईजाद के बाद जब माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को देख लिया गया, बैक्टीरिया को देख लिया गया, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को देख लिया गया, तो ये बात तय हो गई कि नहीं, कुछ ऐसी दुनिया भी है जो हमारी आँख से ओझल है। उस ज़माने में इनकलाब आ गया साइंस की दुनिया में। तब उनको पता लगा कि ये जो हम सिर्फ देखते हैं अपनी इस दुनिया में चीज़ें, सिर्फ यही नहीं हैं। हमारी इस अर्थ पर जो चीज़ें मौजूद हैं, जो हमारे इर्द गिर्द बिखरी हुई हैं, सिर्फ यही दुनिया नहीं है, एक दुनिया और है जिसको हम माइक्रोस्कोप के ज़रिए देख सकते हैं। इसके अलावा एक दुनिया और है जो कि बहुत दूर है। एक दुनिया तो वो जो बहुत छोटी थी वो डिस्कवर हो गई, दुनिया को पता लगा कि हाँ भाई ये चीज़ें भी मौजूद हैं। दूसरी दुनिया वो जो है वो बहुत दूर थी। किन की बात कर रहा हूँ? डिस्टेंट स्टार्स की, प्लैनेट्स की, सोलर सिस्टम्स की, गैलेक्सीज की। ये टेलीस्कोप, तो माइक्रोस्कोप और टेलीस्कोप, इन दो चीज़ों की ईजाद ने फासले घटा दिए। माइक्रोस्कोप ने छोटी चीज़ों को बड़ा करके दिखा दिया, टेलीस्कोप जिसको दूरबीन कहते हैं वो दूर की चीज़ों को नज़दीक करके दिखा दिया। तो ऐसी ऐसी चीज़ें फिर देखने में आई। बहरहाल तो जो लोग थे अब उनको एक बात का अंदाज़ा हो गया था कि सिर्फ हम अपने हवास खमसा को लेके नहीं चल सकते आगे। हवास खमसा ये आपके सेंस ऑर्गन्स जो हैं, देखना, सुनना, चखना, सूंघना, सुनना, महसूस करना, या आपकी स्किन है, कान, इन्हीं के ज़रिए बातचीत नहीं बढ़ेगी, इससे थोड़ा आगे चलना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम जो है वो सेंस ऑर्गन्स से, कि सिर्फ इसी से आप ऑब्ज़र्व नहीं करेंगे चीज़ों को, ये पांच सेंस ऑर्गन्स जो हैं, अब आपको डिवाइसेस का सहारा लेना पड़ेगा, आलात का सहारा लेना पड़ेगा, जैसे कि ये माइक्रोस्कोप है और टेलीस्कोप है। इससे भी आगे एक और दुनिया है, वो मैथमेटिक्स की दुनिया है। मैथमेटिक्स की दुनिया, मैथमेटिकल वर्ल्ड, मैथमेटिकल वर्ल्ड जिसके अंदर मैथ्स की इक्वेशंस हैं। ये वीडियो बड़ी बनेगी, देखें बड़ी भी है, आपने लेंथ देख ली होगी, लेकिन अपने आप को जहनी तौर पे तैयार करें कि आपको ये एक नई दुनिया से इंट्रोड्यूस करा रहा हूँ और बहुत मुख्तसर बात कर रहा हूँ, ठीक है। तीसरी दुनिया जो है वो मैथमेटिकल वर्ल्ड है या मैथ्स की इक्वेशंस हैं, जो कि आपने फिज़िक्स में भी अभी तक देख ली हैं। Equations of motion for example आपने देख लिया, V F is equal to V I plus A T. ये इक्वेशंस आपको बार बार नज़र आएंगी मुख्तलिफ शक्लों में, मैथमेटिकल इक्वेशंस, केमिकल इक्वेशंस। समझ में आ रही है बात आपको? तो ये इक्वेशंस जिनमें इक्वल का साइन लगा हुआ होता है या जिसको हम फार्मूला भी कहते हैं। पहले इंसान इससे मदद लेता था, फिर उसको डिवाइसेस की नीड हुई, इससे मदद ली। कर क्या रहा है इंसान? ऑब्जर्व कर रहा है, क्या ऑब्जर्व कर रहा है? ज़मीन पर मौजूद चीज़ों को, ठीक है। तो सेंस ऑर्गन से बात नहीं बनी तो फिर आगे डिवाइसेस का इस्तेमाल हुआ, माइक्रोस्कोप और टेलीस्कोप का, ये भी हो गया। उसके बाद एक हद वो आई वहाँ पर जब कोई डिवाइस उनके पास ऐसी नहीं बची, तो फिर ये जो मैथमेटिक्स है हमारी, ये मैथमेटिक्स और मैथमेटिकल इक्वेशंस जो हैं, ये हमें वो रास्ता देती हैं, वो तरीका देती हैं जिनकी मदद से हम उन चीज़ों तक पहुंच सकते हैं जिनकी, जिन तक कोई डिवाइस नहीं पहुंच सकती। कोई माइक्रोस्कोप आपको देख के नहीं बताएगी, ठीक है, लेकिन मैथमेटिकल इक्वेशंस जो हैं उनकी मौजूदगी का बताएंगी। इसको थोड़ा सा मुश्किल है समझाना, लेकिन आप ध्यान लगाएं तो मैं आपको अभी एक छोटी सी चीज़ बता देता हूँ। मिसाल के तौर पे अगर आप जो है एक रूम में बैठे हुए हैं और रूम में सिर्फ आप दो ही शख्स हैं, दो लोग हैं सिर्फ जो बैठे हुए हैं, आपको यकीन है इस बात का कि सिर्फ आप दो ही हैं। फिर आपका जो दूसरा दोस्त है वो बोलता है कि हम चेक करते हैं कि आया हमारे साथ कोई तीसरा भी मौजूद है या नहीं है। डरिएगा मत मेरी बात सुन के, लेकिन ये हकीकत बता रहा हूँ। तो क्या होगा? वो बोलेगा आप कैसे बताओगे? वो बोलेगा मैथमेटिकल इक्वेशंस, माइक्रोस्कोप की मदद से तो हम नहीं देख सकते, माइक्रोस्कोप की मदद से माइक्रो ऑर्गेनिजम्स देखे जाते हैं। मैं किसी इंसान की मौजूदगी की बात कर रहा हूँ, उस रूम में दो इंसान बैठे हुए हैं एक ही रूम में, तीसरा नहीं है। तो वो दोस्त बोलता है भाई यहाँ पर तीसरा कोई नहीं है, हमें कहीं नज़र नहीं आ रहा, कहीं भी नहीं है। सेंस ऑर्गन्स मतलब आइज़ जो हैं उनकी बता रही हैं कि कोई नहीं है, दो ही हैं। फिर डिवाइसेस का तो यूज़ ही बेकार है, माइक्रोस्कोप या टेलीस्कोप ये छोटी चीज़ों को बड़ा करके दिखाती है, टेलीस्कोप जो है वो दूर की चीज़ों को नज़दीक करके दिखाती है, तो ये चीज़ भी बेकार है क्योंकि इंसान की बात हो रही है ना, इंसान बड़ा है साइज़ में। तो वो जो है दोस्त वो मैथमेटिशियंस है, वो पेपर उठाता है, ध्यान से सुनिएगा बात, वो पेपर उठाता है और उसके ऊपर कैलकुलेशन करता है, मैथमेटिकल कैलकुलेशंस करता है। करते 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 आखिर में वो क्या करता है, कैलकुलेशंस के बाद वो एक मैथमेटिकल इक्वेशन बनाता है। उस मैथमेटिकल इक्वेशन में वैल्यूज़ रखता है और वैल्यूज़ रखने के बाद प्रूफ करता है, और प्रूफ करने के बाद मैथमेटिकल इक्वेशंस उसको ये बात बता रही होती हैं कि यहाँ हम दो नहीं हैं, हम यहाँ पे तीन हैं, हमारे साथ एक और मौजूद है। तो वो दोस्त जो है वो मैथमेटिशियंस अपने दूसरे दोस्त को कहता है कि भाईजान हम दो नहीं हैं, तीसरा भी मौजूद है। बोला आपको कैसे पता?
सेंस ऑर्गन्स फेल हो गए, नज़र नहीं आ रहा, डिवाइसेस बेकार हैं। कौन सी चीज़ आपको बता रही है कि तीसरा भी यहाँ मौजूद है? उन्होंने बोला मैथमेटिकल इक्वेशंस बता रही हैं। इसकी अहमियत को ज़रा समझिएगा। साइंस की दुनिया में मैथमेटिकल इक्वेशंस किसी चीज़ की मौजूदगी को प्रूफ कर देती हैं, तो इसका मतलब आपको पता है क्या है? इसका मतलब है कि वो चीज़ हंड्रेड परसेंट मौजूद है, वो चीज़ हंड्रेड परसेंट सही है। ये ज़रा आप बात समझिएगा। इसीलिए अब आप सोचते होंगे ना, केमिस्ट्री में भी यार इक्वेशंस आ जाती हैं, मैथ्स में भी इक्वेशंस आ जाती हैं, फार्मूलाज आ जाते हैं, फिज़िक्स में जो है वो भी जगह जगह ये आ जाती हैं। अजीब परेशानी है, आखिर इनका यूज़ क्या है? ये आपको उस दुनिया से मुतारिफ़ कराती हैं, इंट्रोड्यूस कराती हैं जहाँ पे आपकी ये चीज़ें फेल हो जाती हैं। क्लियर हो गई ये बात। अब अब दूसरी चीज़ को समझना ज़रूरी है। आप NEIL BOHR के एटॉमिक मॉडल को समझना इतना आसान नहीं है, ज़रा तसल्ली रखिए। अगर आप बहुत जल्दी में हैं तो वीडियो बंद कर दीजिए, टाइम लगेगा इसको समझने में, मैं पहले ही बता रहा हूँ, तसल्ली से वीडियो को देखिएगा। अब दूसरी दुनिया की तरफ चलते हैं, चीज़ों को देख लेते हैं, ज़रा चीज़ों को देख लेते हैं। मिसाल के तौर पर एक गोल्ड का पीस है आपके पास, गोल्ड का पीस है, या एक आयरन का पीस ले लीजिए, एक iron piece, iron piece, iron piece आपके पास है ये, ठीक हो गया। दूसरी चीज़ को समझ लीजिए ज़रा, लाइट को। लाइट हमारे पास दो किस्मों की होती है, एक विजिबल लाइट होती है, विजिबल लाइट जो आपको अपनी आंखों से नज़र भी आ जाती है, जैसे कि ये भी लाइट है, वाइट लाइट या सन लाइट है। विजिबल लाइट में हमारे पास सन लाइट, सन लाइट है। दूसरी लाइट है इनविजिबल लाइट, इनविजिबल लाइट ये वो लाइट है जो कि आपको अपनी आंख से नज़र नहीं आती। मिसाल के तौर पर इसमें एक्स रेज को ले लीजिए, एक्स रेज को ले लीजिए, गामा रेज को ले लीजिए, बीटा रेज को ले लीजिए, रेडियो वेव्स को ले लीजिए। ये बहुत सारी एक पूरा ग्रुप है इस लाइट का, इनविजिबल लाइट का। और इसी तरह विजिबल लाइट का भी बहुत ग्रुप है, इसमें सिर्फ सनलाइट नहीं है, और भी बहुत सारी लाइट्स हैं। एक तो ये कैटेगरी लाइट की हो गई। अब दूसरी कैटेगरी लाइट की देख लेते हैं, कौन सी? आर्टिफिशियल लाइट। आर्टिफिशियल लाइट यानी कि मसनूई लाइट, मैन मेड लाइट, इंसानों की बनाई हुई लाइट। जैसे कि ये सेवर इस वक्त जल रहा है, आप देख रहे हैं आपके मोबाइल में या कंप्यूटर से भी लाइट निकल रही है, ये आर्टिफिशियल लाइट है जो इंसानों ने बनाई है। दूसरी लाइट जो है वो नेचुरल लाइट है, नेचुरल लाइट। आर्टिफिशियल लाइट और नेचुरल लाइट दोनों दो किस्मों की हैं, विजिबल भी और इनविजिबल भी, ठीक है। आर्टिफिशियल मसनूई लाइट जो है, जो इंसानों ने बनाई है, वो इनविजिबल भी कुछ लाइट्स हैं जो कि आर्टिफिशियल लाइट्स हैं, और कुछ आर्टिफिशियल लाइट्स जो हैं वो विजिबल लाइट्स भी हैं, जैसे कि लेज़र है, लेज़र, लेज़र लाइट, लेज़र लाइट, इसके फुल वर्ड्स बनते हैं light amplification of stimulated emission of radiation, ये लेज़र के फुल वर्ड्स हैं। इसी तरह नेचुरल लाइट जो है वो भी दो किस्मों की हो गई, एक इनविजिबल लाइट हो गई जो कि नेचुरल है, जैसे कि alpha rays, beta rays, gamma rays, और दूसरी विजिबल लाइट जैसे कि सनलाइट, हम बहुत ज़्यादा इससे मुतारिफ़ हैं। तो ये बात भी आपको समझ आ गई। अगर मैं कहूँ कि आपको लाइट बनानी है तो आप कैसे बनाएंगे? क्या घर में बना सकते हैं? बिल्कुल बना सकते हैं भाई, कोई मुश्किल काम नहीं है। करना क्या है, अपने किचन में चले जाइए, चूल्हा जलाइए, ये आयरन का पीस जो है ये चूल्हे के ऊपर रख दीजिए, चूल्हा जला के ये आयरन का पीस उसके ऊपर रख दीजिए और लाइट ऑफ कर दीजिए, घर की लाइट भी बिल्कुल ऑफ कर दीजिए। अब वो जो चूल्हे की लाइट, चूल्हे की आग जो जल रही है उससे थोड़ी बहुत तो लाइट मिल रही होगी आपको, लेकिन थोड़ी बहुत ही है, ज़्यादा उससे हीट ही मिलती है। अगर आपको नहीं पता तो तजुर्बा करके देख लीजिएगा। तो आपने क्या किया कि ये आयरन का पीस जो है आपने चूल्हे पर रख दिया, चूल्हे पर रख दिया। अब क्या हो रहा है, ये क्या कर रहा है, आयरन का पीस ये गेन कर रहा है। क्या गेन कर रहा है, ये हीट गेन कर रहा है। किससे कर रहा है, वो जो गैस आपने जलाई है, वो जो सुई गैस है, वो नेचुरल गैस है, वो चूल्हे से जो, बल्कि क्या, बल्कि हीट हम इसको कहेंगे आग, ये जो फायर है, आग जो जल रही है, उससे हीट जो है ये आयरन का पीस गेन कर रहा है। उसके बाद क्या होगा, ये आयरन का पीस हॉट होता रहेगा और हॉट होगा और होगा और होगा, गर्म होता रहेगा, गर्म होता रहेगा, काफ़ी देर तक गर्म होता रहेगा। फिर एक वक्त ऐसा आएगा जब ये आयरन का पीस आपको पहले किस कलर का था, ब्लैक कलर का था, सपोज कर लेते हैं आयरन का कलर वैसे ब्लैक नहीं होता, ठीक है ना, ग्रे कलर होता है। ओरिजिनल जो कलर है ना आयरन का, वो ग्रे कलर होता है, ब्लैक नहीं होता। लेकिन नॉर्मली हम जो है वो उस आयरन की बात कर रहे हैं जो कि हमारे इर्द गिर्द है। तो आयरन ब्लैक कलर का है ये पीस जो है, आपने इसको हीट दिया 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 दिया, उसके बाद ये ब्लैक कलर से रेड कलर का हो जाएगा। किस कलर का हो जाएगा ये? ये रेड कलर का हो जाएगा। अब थोड़ा सा वेट कर लीजिए, अब हम लाइट की बात कर रहे हैं। देखिए हमने कहा नेचुरल लाइट और आर्टिफिशियल लाइट। अब जब ये रेड कलर का हो जाए तो अब आप क्या करें, चूल्हे को बंद कर दें। याद रहे उससे पहले आप पूरे घर की लाइट्स ऑफ कर चुके थे, किचन की भी लाइट आप ऑफ कर चुके थे। सिर्फ चूल्हा जो जल रहा था उसमें जो आग जल रही थी उससे थोड़ी थोड़ी लाइट निकल रही थी, हीट बहुत ज़्यादा निकल रही थी जिससे ये गर्म हुआ और फिर ये आयरन का पीस रेड हो गया। अब आप जो है वो चूल्हा भी बंद कर दीजिए। क्या होगा, पूरे घर में किचन में गुप अंधेरा हो जाएगा, बिल्कुल एंटायर डार्कनेस, बिल्कुल गुप अंधेरा हो जाएगा। अंधेरे में कोई चीज़ नज़र आती है? नहीं नज़र आती ना। आप चीज़ों को देखते हैं किसकी मदद से? लाइट की मदद से।
बगैर लाइट के चीज़ों को देखा जा सकता है? नहीं देखा जा सकता, लेकिन ये आयरन का पीस आपको नज़र आएगा, ये आयरन का पीस आपको नज़र आएगा। क्यों? क्योंकि ये रेड कलर का हुआ हुआ है, ये रेड कलर का हुआ हुआ है। तो रेड कलर का क्यों हुआ हुआ है पता है आपको? उसकी वजह यह है क्योंकि अब इस आयरन के पीस में से क्या निकल रही है? लाइट निकल रही है। जी, you are the originator of light, you are the creator of light. आपने लाइट क्रिएट की। इस आयरन का पीस जो कि रेड कलर का हो गया, अब इसमें से लाइट निकल रही है, तभी तो ये रेड, रेड कलर का हुआ है, तभी तो ये आपको नजर आ रहा है। तो आपने क्या बना लिया? आपने लाइट बना ली। बात समझ में आ रही है? तो इस तरह भी लाइट जो है वो बन सकती है। आप गोल्ड का पीस ले लीजिए। अब इसी तरह ये तो आयरन का पीस है, अगर आप हाइड्रोजन गैस ले लें, हाइड्रोजन गैस ले लें आप, चीज़ों को हम ज़रूरी नहीं है कि गर्म करने के लिए आप चीज़ों को जो है वो चूल्हे पे ही रखें, माइक्रोवेव अवन भी तो होता है, उसमें भी तो चीज़ें गर्म होती हैं, ठीक है। और इसके अलावा इलेक्ट्रिकली भी चीज़ों को आप गर्म कर सकते हैं, इलेक्ट्रिकली भी जो है बिजली की मदद से भी चीज़ों को गर्म कर सकते हैं। आप हाइड्रोजन गैस ले लीजिए, किसके अंदर, एक टेस्ट ट्यूब में, एक ऐसी ट्यूब जो कि फिक्स्ड है, बंद हुई हुई है, बिल्कुल ऊपर से कॉर्क लगा हुआ है और इसके अंदर हाइड्रोजन गैस मौजूद है। अब क्या करें, अब आप इसको हीट दें, इसको हीट दें। ऑब्वियस सी बात है कि ये शीशे की बनी हुई टेस्ट, टेस्ट ट्यूब है, इसके अंदर हाइड्रोजन गैस मौजूद है। आप जब इसको हीट देंगे तो इसको हीट जाएगी इसके अंदर। यहाँ भी आप यही करें कि यहाँ पर आप पूरे घर की लाइट्स ऑफ कर दें, लैब की भी लाइट्स ऑफ कर दें और इसको आप हीट देते रहें। थोड़ी देर बाद आप पता है क्या चीज़ नोट करेंगे, जब ये बहुत ज़्यादा हाइड्रोजन गैस जो है वो गर्म हो जाएगी, इसमें से लाइट निकलेगी। जी जनाब, इसमें से भी लाइट निकलेगी, इस हाइड्रोजन गैस में भी लाइट निकलेगी। वो जो आयरन का पीस था वो सॉलिड था, उसमें से भी लाइट निकल रही थी हॉट होने के बाद, गर्म होने के बाद। ये हाइड्रोजन गैस जो है इसमें से भी लाइट निकल रही है गर्म होने के बाद। और लाइट ऐसी नहीं निकल रही, तीन रंगों की लाइट निकल रही है, थ्री डिफरेंट कलर्स निकल रहे हैं यहाँ पर। यहाँ तो एक ही रेड कलर की लाइट निकल रही थी ना, यहाँ पर ब्लू, ग्रीन, ऑरेंज, तीन कलर की लाइट निकल रही है फॉर एग्जाम्पल। तो ये हो क्या रहा है, मैं आपको क्या समझाना चाह रहा हूँ, नील बोर का एटॉमिक मॉडल कहाँ चला गया, ये मैं क्या समझा रहा हूँ, उसी की तरफ आ रहा हूँ, ठीक है। अब चलते हैं, ये चीज़ें आपने समझ ली, अब आगे चलते हैं। तो आपको लाइट का कॉन्सेप्ट भी मैंने बता दिया, चीज़ों को गर्म करेंगे तो उसमें से लाइट निकलेगी, क्यों निकल रही है, इसके पीछे क्या वजूहात हैं, इसको तो अभी हम देखते हैं। अब एक और चीज़ को आप ज़रा समझ लीजिए, देखें कितनी चीज़ें आपको समझानी पड़ रही हैं तब जाके नील बोर का एटॉमिक मॉडल आपको समझ में आएगा।
अब चलते हैं एटम की तरफ। एटम, एटॉमिक मॉडल, इसकी तरफ चलते हैं। एटॉमिक मॉडल, मॉडल वर्ड को ज़रा समझ लीजिए। मॉडल वर्ड का मतलब क्या होता है? इसको उर्दू में कहा जाता है नमूना, यानी कि ऐसी शेप या ऐसी शक्ल जो कि ओरिजिनल किसी चीज़ को एक्सप्लेन करे। मॉडल क्या होता है? जैसे कि रोल मॉडल होता है जिसको आप कॉपी करते हैं, रोल मॉडल होते हैं ना, जैसे हमारे रोल मॉडल कौन है, कौन है हमारे मुसलमानों के रोल मॉडल कौन है? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो हमारे रोल मॉडल हैं, वो हमारे रोल मॉडल हैं, उनके जैसा हम करने की कोशिश करते हैं, ठीक है ना, उनके जैसा हम करने की कोशिश करते हैं, वो हमारे रोल मॉडल हैं। तो मॉडल वर्ड का मतलब क्या है? नमूना, सैंपल, एक ऐसी चीज़ जिसको देख के आप अपना रास्ता सीधा कर सकते हैं, ठीक है। एक और मॉडल की एग्जांपल दे दूं आप, आप किसी प्लाजा में जाते हैं, प्लाजा में जाते हैं, वहाँ पर आप क्या करते हैं, प्लाजा बना नहीं है अभी, सिर्फ क्या है, एक बड़ा सा मैदान है, एक ग्राउंड है, प्लाजा जहाँ बनना है, प्लाजा बना नहीं है, और वहाँ एक छोटा सा ऑफिस है। आप वहाँ पर ऑफिस में जाते हैं और उनको बोलते हैं कि हमें फ्लैट बुक कराना है। याद रहे प्लाजा अभी नहीं बना, बनना है इस जगह पे, first floor, second floor, third floor, fourth floor. आप ऑफिस में चले जाते हैं, बनने से पहले ऑफिस बना हुआ है सिर्फ, आप जाते हैं बोलते हैं ये जो प्लाजा बनने जा रहा है हमें इसके अंदर फ्लैट बुक कराना है। तो फ्लैट बुक कराना है तो ठीक है, वो बोलेगा कौन सा फ्लैट चाहिए, आप उनको बोलेंगे फ्लैट तो हम बाद में लेंगे, पहले आप हमें फ्लैट दिखाएं तो सही। आप देखें आप क्या पूछ रहे हैं उससे, मैनेजर से, कि हमें फ्लैट दिखाएं, प्लाजा बना ही नहीं है तो भाई फ्लैट कहाँ से दिखाएं। लेकिन वो क्या करता है, वो आपको मॉडल दिखाता है, प्लास्टिक का बना हुआ एक मॉडल, कि ये जो मॉडल है ये हमारे प्लाजा का मॉडल है और उसमें देखें ये फ्लैट्स बने हुए हैं, और देखें आप इस तरह से हम फ्लैट्स बनाएंगे कि तीन रूम्स होंगे, चार रूम्स होंगे, और इस इस तरह वेस्ट ओपन होगा, और ये सब देखें आप, ये पूरा का पूरा मॉडल बना हुआ है। क्या समझाना चाह रहा हूँ मैं आपको? मैं आपको ये समझाना चाह रहा हूँ कि मॉडल वर्ड का मतलब क्या है, पहले इसको समझिए आप। एटॉमिक मॉडल, अब एटॉमिक मॉडल किसी ने भी दिया हो, रदरफोर्ड ने एटॉमिक मॉडल दिया हो, नील बोर ने एटॉमिक मॉडल दिया हो, एक बात तो तय है कि ना तो रदरफोर्ड ने एटम को देखा, ना नील बोर ने एटम को देखा।
एटम का जो अक्स देखा गया है वो 2000 के बाद देखा गया है, S T M scanning tunnelling microscope की मदद से। वो भी एटम्स की एक जो है वो शबी ही देखी गई है, यानी कि हल्का सा अक्स, रिफ्लेक्शन जिसको कहते हैं आप, छोटा सा, ठीक है, सल्फर के एटम्स का S T M scanning tunnelling microscope के जरिए, बहुत एडवांस माइक्रोस्कोप है। साल मुझे याद नहीं आ रहा अभी किस साल में, 2015 या 2013 कोई साल था जब एक इमेज जो है इसका एटम्स का लिया गया। देखें कब, 2000 की बात हो रही है, और ये NEIL BOHR और ये जो लोग हैं इन्होंने एटम की बातें कर रहे हैं। ये कब की बात कर रहे हैं? एटम, एटॉमिक मॉडल NEIL BOHR ने कब दिया था? 1913 में दिया था। 1913 में NEIL BOHR ने अपना एटॉमिक मॉडल दिया था, यानी कि उसने एक मॉडल दिया था जिसमें उसने क्या बताने की कोशिश की थी कि एटम ऐसा होता है। इससे 2 साल पहले 1911 में लॉर्ड रदरफोर्ड ने एटॉमिक मॉडल दिया था। उसने भी ये बताने की कोशिश की थी कि वो एटम जिसको अभी तक हमने देखा नहीं है वो इस शक्ल का, इस तरह का होना चाहिए। और उससे पहले अगर चलें हम तो 1902 में भी और 1904 में भी इसी तरह मॉडल आया। 1902 में जो है वो क्यूबिकल मॉडल आया था, क्यूबिकल मॉडल, ठीक है ना, क्यूबिकल मॉडल जो है वो 1902 में आया था। उसके बाद सैटर्नियन मॉडल आया था, ये 1904 में सैटर्नियन मॉडल आया था, सैटर्नियन मॉडल। ये जो हमारे प्लैनेट्स हैं, 8 प्लैनेट्स, उनमें से एक प्लैनेट जो है उसका नाम सैटर्न है, इसी से ये सैटर्नियन मॉडल 1904 में आया। उसके बाद प्लम पुडिंग मॉडल आया था, प्लम पुडिंग मॉडल ये भी आया था 1908 में, मुझे जहाँ तक याद पड़ रहा है। ये सब एटम के मॉडल थे, समझ आ रही है बात आपको? ये सब एटम्स के मॉडल। 1911 में जो है वो लॉर्ड रदरफोर्ड ने भी एटम का मॉडल दिया था कि एटम ऐसा होना चाहिए, उसमें इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, इस तरह। न्यूट्रॉन की तो खैर बात नहीं हो रही थी उस ज़माने में, क्योंकि न्यूट्रॉन तो डिस्कवर हुआ ही नहीं था। अब आगे चलते हैं, तो ये 1913 में फिर NEIL BOHR ने जो है वो मॉडल दिया था। अब मॉडल वर्ड का मतलब समझ में आया आपको? अच्छा, अब और आगे चलते हैं। ये सारी चीज़ें आपकी समझनी ज़रूरी हैं, मिटा दूँ इसको, तभी जाके आपको जो है वो NEIL BOHR का एटॉमिक मॉडल समझ में आएगा। अब जो तीसरी चीज़ आपको समझनी ज़रूरी है वो क्या है, वो भी देख लेते हैं।
तीसरी जो चीज़ आपको समझनी ज़रूरी है वो है फिज़िक्स। सर फिज़िक्स कहाँ से आ गई इसके अंदर? नील बोर, आपको मैं बता दूं, नील बोर जो नी, नील बोर जो थे वो फिजिसिस्ट थे, ठीक है, केमिस्ट नहीं थे, ये पहले मैं क्लियर कर दूं। तो फिज़िक्स को ज़रा आप समझ लीजिए। बिफोर 1900, आफ्टर 1900, अभी क्या चल रहा है, 2021 चल रहा है, ठीक है। तो ये क्या है, बिफोर 1900, 190 से पहले का जो टाइम पीरियड है वो कौन सा होगा? अट्ठारह सौ निन्यानवे, अट्ठारह सौ अट्ठानवे, अट्ठारह सौ सत्तानवे और नीचे चले जाएं आप, फिर 1800 आएगा, 1700 आएगा, 1600 आएगा, 15, 14, 1300 आएगा, 1200 आएगा, 1100, 1000, 900, 800, 700, 600, 500, 400, 300, 200, 100, 100 के बाद क्या आएगा, 99, 99 के बाद क्या आएगा, और नीचे जाएं 50 आ जाएगा, और नीचे जाएं 40 आ जाएगा, 30, 20, 10, 9, 5, फिर 0 आएगा। ये ए डी कहलाता है, जिसके फुल वर्ड्स हैं एनो डोमिनी। और ज़ीरो के बाद जो है वो टाइम पीरियड बी सी का आता है, बी सी का आता है। तो 1900 से पहले ज़ीरो ए डी तक और ज़ीरो ए डी से भी पहले बी सी तक डेमोक्रिटस वो शख्स था जिसने बोला कि दुनिया में जितनी सारी चीज़ें हैं ना, सब की सब छोटे छोटे पार्टिकल्स से मिलके बनती हैं, छोटे छोटे ज़र्रात से मिलके बनती हैं, जो कि इनडिविजिबल हैं, उनको मज़ीद आप नहीं तोड़ सकते। वो क्या हैं? वो एटम्स कहलाते हैं, वो पार्टिकल्स। ये डेमोक्रिटस ने कहा था। कब कहा था? हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के दुनिया में तशरीफ़ लाने से भी पहले का टाइम पीरियड, जो कि बीसी कहलाता है, बिफोर क्रिस्ट, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के दुनिया में आने से पहले का जो टाइम पीरियड है, और वो दुनिया में आने के बाद का जो टाइम पीरियड है अभी तक, वो एडी कहलाता है, जिसके फुल वर्ड्स हैं एनो डोमिनी। ये चीज़ समझ लीजिए। और इसी एडी टाइम पीरियड में आगे चल के ज़ीरो एडी से बिफोर नाइन हंड्रेड नाइनटीन हंड्रेड एडी और after nineteen hundred AD, after nineteen hundred AD till now, अब तक का जो टाइम पीरियड है। फिजिक्स को दो हिस्सों में डिवाइड कर लीजिए। फिजिक्स बिफोर 1900 एडी, 1900 से पहले की जो फिजिक्स थी वो सारी की सारी जो है वो क्लासिकल फिजिक्स कहलाती है। क्या कहलाती है? क्लासिकल फिजिक्स, क्लासिकल फिजिक्स कहलाती है, क्लासिकल फिजिक्स कहलाती है।
इसको न्यूटनियन फिजिक्स भी कहते हैं, न्यू न्यूटन से न्यूटनियन फिजिक्स भी कहते हैं। देखिए नाम देख लीजिए, classical physics, classical mechanical physics, ठीक है। और आफ्टर 1900, 1900 के बाद का जो टाइम पीरियड है जिसमें ये नील बोर भी आता है 1913, और हम भी जो आते हैं, ये सब क्या है, ये मॉडर्न फिजिक्स कहलाता है। मॉडर्न फिजिक्स, जदीद फिजिक्स, मॉडर्न फिजिक्स। और इसका एक और नाम है क्वांटम फिजिक्स, क्वांटम फिजिक्स। इसको क्वांटम फिजिक्स भी कहा जाता है, मॉडर्न फिजिक्स भी कहा जाता है। ये 1900 का साल बड़ा ही अहम है। इस टाइम पीरियड में एक शख्स आया था जिसका नाम था मैक्स प्लैंक, मैक्स प्लैंक, ठीक है। और इसने 1900 में ही एक थ्योरी दी थी मैक्स प्लैंक ने, और इसकी थ्योरी के बाद से फिजिक्स दो हिस्सों में टूट गई थी। ये क्लासिकल फिजिक्स, न्यूटनियन फिजिक्स अलग हो गई थी 1900 में, क्योंकि इसने मैक्स प्लैंक ने थ्योरी दी थी। मैक्स प्लैंक की थ्योरी कहलाती है प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी। मिटा दूं इसको, Planck's quantum theory, Planck's quantum theory, Planck's quantum theory. ये कब दी थी मैक्स प्लैंक ने? 1900 में। और इसकी थ्योरी आने के बाद जो है फिजिक्स की दुनिया बदल गई। 1900 से पहले जितना भी फिजिक्स में काम हुआ सबका सब क्लासिकल फिजिक्स में चला गया। और बिफोर 1900, बिफोर 1900 की फिजिक्स जो है, क्लासिकल फिजिक्स जो है या न्यूटनियन फिजिक्स जो है, अब मैं आपको एक और वर्ड बता देता हूँ। एक वर्ड है मैक्रो, दूसरा वर्ड है माइक्रो। मैक्रो और माइक्रो, इसको भी ज़रा समझ लीजिए। मैक्रो का मतलब बड़ी चीज़ है, बड़ा, माइक्रो का मतलब छोटा। ये जो हमारे पास बिफोर 1900 की फिजिक्स थी सारी की सारी, ये मैक्रो थिंग्स से मुताल्लिक है, यानी कि बड़ी बड़ी चीज़ों से मुताल्लिक है, ऐसी चीज़ें जिनको आप अपनी आँख से देख सकते हैं, रेलगाड़ियाँ, पहाड़, हवा, मट्टी, पानी, बिल्डिंग्स, गाड़ियाँ, ये सब की सब जो है वो मैक्रो थिंग्स हैं, बड़ी बड़ी चीज़ें हैं। ये सब किस में आ जाती हैं? क्लासिकल फिजिक्स में आ जाती हैं, न्यूटनियन फिजिक्स में आ जाती हैं, उस फिजिक्स में आ जाती हैं जो कि 1900 से पहले पहले थी। 1900 के बाद जो है वो मैक्रो से हम माइक्रो की तरफ चले गए। माइक्रो थिंग्स, माइक्रो ऑब्जेक्ट्स, वो चीज़ें जो कि हमें अपनी आंख से नज़र नहीं आ सकती, बहुत छोटी छोटी चीज़ों की फिज़िक्स, उसी बहुत छोटी छोटी फिज़िक्स को हम मॉडर्न फिज़िक्स भी कहते हैं और क्वांटम फिज़िक्स भी कहते हैं। समझ में आ रही है बात? मॉडर्न फिज़िक्स और क्वांटम फिज़िक्स। हाँ, टाइम देख रहा हूँ मैं, तीस मिनट तो हो गए, तीस मिनट से आप मुझे सुन रहे हैं सारी की सारी बातें। भाई मैं भी तो बोल रहा हूँ ना, ज़रा समझिए इन सारी चीज़ों को। ये जब तक नहीं समझेंगे आप, NEIL BOHR के एटॉमिक मॉडल के बारे में एक लफ्ज़ भी नहीं बोला, नहीं भाई, इसी के ऊपर ये सारी बातें हैं। आगे चलते हैं, तो हम कह रहे हैं आफ्टर नाइनटीन हंड्रेड जो है वो माइक्रो ऑब्जेक्ट से मुताल्लिक फिज़िक्स जो है वो कहलाती है मॉडर्न फिज़िक्स या क्वांटम फिज़िक्स, इसको समझ लीजिए। और ये जो डिवीज़न हुई फिज़िक्स की, ये मैक्स प्लांक्स की जो है वो प्लांक्स क्वांटम थ्योरी के बाद हुई। आगे चलते हैं, ये बात भी बता दी। अब ज़रा एनर्जी के कॉन्सेप्ट को भी समझ लीजिए, बल्कि अब जो चीज़ें समझाऊंगा वो समझाऊंगा मैं किसको लेके, इन पॉइंट्स को लेके। अब मैं उम्मीद करता हूं कि आपको सारा तो नहीं लेकिन कुछ ना कुछ जो है वो ज़रूर समझ में आ जाएगा। क्या बोल रहा है ये? रदरफोर्ड ने एटम का मॉडल बताने की कोशिश की। लॉर्ड रदरफोर्ड ने, रदरफोर्ड एटॉमिक मॉडल मैं ऑलरेडी दे चुका हूँ, वीडियो उसके ऊपर बनी हुई है, ठीक है। रदरफोर्ड ओवरव्यू दे देता हूँ। लॉर्ड रदरफोर्ड ने क्या किया था? लॉर्ड रदरफोर्ड ने सीरीज़ ऑफ एक्सपेरिमेंट्स किए थे बहुत सारे। इससे पहले बता दूं, लॉर्ड रदरफोर्ड ने उन्नीस सौ ग्यारह में रदरफोर्ड एटॉमिक मॉडल अपना दिया था। उससे पहले अट्ठारह सौ सत्तानवे में डिस्कवरी ऑफ इलेक्ट्रॉन हुई थी, जे जे थॉम्सन ने की थी डिस्कवरी ऑफ इलेक्ट्रॉन, ठीक है, डिस्कवरी ऑफ इलेक्ट्रॉन। और सिर्फ इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी, याद रहे कि एक एटम के पास इलेक्ट्रॉन भी होता है, प्रोटॉन भी होता है, न्यूट्रॉन भी होता है। ये प्रोटॉन और न्यूट्रॉन कहाँ होते हैं? ये न्यूक्लियस में होते हैं। ये डिस्कवरी आपको SAMAJHNA ज़रूरी है, ये न्यूक्लियस में होते हैं, इलेक्ट्रॉन बाहर होते हैं न्यूक्लियस के, ठीक है। तो पहले इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी हुई थी, जे जे थॉम्सन ने की। इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी के ऊपर मैंने अट्ठारह वीडियोस बनाई हैं, पूरी PLAYLIST- अलग है, अगर आप इतना दिल रखते हैं, SAMAJHNA चाहते हैं तो वो PLAYLIST- देख लीजिए। अट्ठारह वीडियोस जो हैं डिस्कवरी ऑफ इलेक्ट्रॉन के ऊपर बनाई हैं। बहरहाल तो लेकिन जब ये अब उन्नीस सौ ग्यारह में, क्यों याद रहे कि सिर्फ इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी हुई है, दुनिया को प्रोटॉन के बारे में कुछ नहीं पता था, दुनिया को न्यूट्रॉन के बारे में कुछ नहीं पता था, ये याद रहे, ठीक है। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की डिस्कवरी हुई है बाद में। कब? ये प्रोटॉन की डिस्कवरी हुई थी 1917 में, ये भी लॉर्ड रदरफोर्ड ने की थी 1917 में, ठीक है। और क्लेम किया था लॉर्ड रदरफोर्ड ने 1920 में, तो आप इसको 1920 ही रख लीजिए कि प्रोटॉन की डिस्कवरी जो है वो 1920 में हुई। डिस्कवरी ऑफ प्रोटॉन के ऊपर भी मैंने 6 वीडियोस बनाई हैं, आप वो देखना चाहते हैं तो वो देख लीजिए, तफसीलन बात हुई है उसमें। और न्यूट्रॉन की डिस्कवरी जो हुई थी वो 1932 में जेम्स चैडविक ने की थी, ठीक है। तो फ़र्क देख रहे हैं आप, 1917 या 1917 छोड़ दें, 1920 और 1932 टाइम पीरियड देखें। अब एटॉमिक मॉडल कोई दे रहा है, लॉर्ड रदरफोर्ड ने भी एटॉमिक मॉडल दिया या नील बोर ने भी एटॉमिक मॉडल दिया, ज़रा सोचिए वो एटॉमिक मॉडल के अंदर क्या बातें करेंगे। वो एटॉमिक मॉडल के अंदर ये बातें करेंगे कि जनाब एटम ऐसा होता है, एटम की शक्ल ऐसी होती है और एटम जो है वो किन से मिल के बनता है। अब ये जो जवाब वो देंगे कि एटम किससे मिल के बनता है, तो आप 1911 में लॉर्ड रदरफोर्ड को देख लें कि उस टाइम में तो सिर्फ इलेक्ट्रॉन ही डिस्कवर हुआ था, बस इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी हुई थी। या 1911 में न्यूक्लियस डिस्कवर किया था, न्यूक्लियस की भी डिस्कवरी की थी, ये भी लॉर्ड रदरफोर्ड ने की थी, ठीक है। और ये बात बताई थी कि न्यूक्लियस के अंदर पॉजिटिव चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज है, प्रोटॉन नहीं कहा था कि प्रोटॉन है, क्या कहा था? पॉजिटिव चार्ज है न्यूक्लियस के अंदर, बस ये बात हुई थी। ना तो प्रोटॉन की मौजूदगी का पता था, ना न्यूट्रॉन की मौजूदगी का पता था लॉर्ड रदरफोर्ड को जब वो अपना एटॉमिक मॉडल दे रहे हैं। उसके बाद 1913 में नील बोर ने जब अपना एटॉमिक मॉडल दिया तो उस वक्त भी किसी को प्रोटॉन का नहीं पता था और न्यूट्रॉन का नहीं पता था, ये याद रहे, ठीक है। इसको पार्ट वन करते हैं भाई, मैं थक गया, ठीक है। इसको पार्ट वन करते हैं, NEIL BOHR'S ATOMIC MODEL-PART-1-IX-CHEMISTRY-SINDH BOARD। ये सब चीज़ें समझनी ज़रूरी है, ठीक है। या तो आप पार्ट टू देखेंगे ही नहीं, छोड़ देंगे कि नहीं यार क्या मुसीबत गले आ गई है। और लेकिन अगर वाकई ही आप समझना चाहते हैं हमारे चैनल पे, RATNA NAHI चाहते तो मेरे साथ रहें। पार्ट टू भी जो है उसके अंदर हम जो है वो नील बोर के एटॉमिक मॉडल की बात करेंगे और डिफेक्ट्स की भी बात करेंगे। ये पार्ट वन। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। No like, no subscribe, only share.